नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप लोग। हमारे YouTube channel Jharkhand defence job में आपका एक बार फिर से स्वागत है। तो फ्रेंड्स, मैं आज बात करूंगा JSSC CGL भर्ती परीक्षा 2019, जो कि बहुत लड़कों का कन्फ्यूजन है कि सेलेक्ट लैंग्वेज पेपर में क्या ले। तो दोस्तों, मैं आज इन्हीं पे डिस्कशन करूंगा कि आपको यह पेपर बहुत मददगार साबित होगी दोस्तों। तो आप इस वीडियो को अंत तक देखें क्योंकि यह वीडियो आपके लिए खास है, ठीक है फ्रेंड्स। तो दोस्तों, डिस्कशन करने से स्टार्ट से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, यदि आप हमारे चैनल में नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, ताकि ऐसे ही जेएसएससी के पल पल की न्यूज़ आप तक अपडेट सबसे पहले मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों कि आपको कौन सा लैंग्वेज पेपर लेना है, मैं इन्हीं पे डिस्कशन करता हूँ। जैसा कि फ्रेंड्स, जो कि अभी जो सीटें हो गई है बढ़ के वो लगभग 1260 पोस्ट हो गई है, लगभग इनका 15 गुना सिलेक्शन पास किया जाएगा प्रारंभिक एग्जाम में, आप मान सकते हैं लगभग 19,000 के आसपास। तो फ्रेंड्स, ये क्यों डिस्कशन कर रहा हूँ मैं, इनको पर भी बात करूँगा, ठीक है फ्रेंड्स। जैसा कि आप देख सकते हैं जो कि प्रारंभिक एग्जाम और मुख्य एग्जाम होंगे, ठीक है। तो इनमें साफ साफ लिख चुका है फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं, परंतु किसी परीक्षा के 15,000 से कम आवेदन पर मुख्य एग्जाम सभी विषय शामिल होंगे। तो दोस्तों, अगर 15,000 से कम आवेदन आएंगे तो डायरेक्ट मुख्य परीक्षा का आयोजन किया जाएगा, ठीक है। तो ऐसा होने वाला नहीं है फ्रेंड्स, जो कि आपको लगभग अच्छे आवेदन आएंगे, जो बहुत सारे पुराने कैंडिडेट भी है 15 के और नए भी कैंडिडेट है, लगभग आप मान सकते हैं, आपको पता होगा कि क्या आवेदन आने वाले हैं। तो दोस्तों, मैं आपको हर एक सप्ते पे वीडियो लाऊंगा कि कितने कुल फॉर्म गिरे, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए, जैसा कि फ्रेंड्स आप देख सकते हैं, जनजातीय क्षेत्रीय भाषा से कुल 100 प्रश्न रहेंगे जो पेपर 2 में, जो कि आपका मेरिट लिस्ट पेपर 2 और 3 मिलकर बनेगा। तो आपके लिए यह पेपर इम्पोर्टेंट है। तो फ्रेंड्स देखिए, बहुत सारे लैंग्वेज है, हिंदी, अंग्रेजी, उर्दू, संथाली, बंगला, मुंडारी, हो, खड़िया, कुड़ुक, उरांव, कुरमाली, खोरटा, नागपुरी, पंचपरगनिया, उड़िया, संस्कृत, जो कि दोस्तों बहुत सारे लैंग्वेज पेपर हैं। तो दोस्तों जो कि दोस्तों आप देख सकते हैं बहुत सारे लैंग्वेज पेपर हैं। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो मुख्य एग्जाम में लगभग 19,000 के लगभग मेंस एग्जाम में लड़के लोग बैठेंगे। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इनमें कोई भी नॉर्मलाइज नहीं होने वाली है। नॉर्मलाइज जो दोस्तों अगर 2 लाख से ज़्यादा आवेदन आएंगे जेएसएससी का, जैसे दोस्तों मैं आपको बता दूं कि रूल और नियम है, जैसे कि 2 लाख से ज़्यादा आवेदन आएंगे तो 2 पाली में एग्जाम होंगे। अगर 4 लाख से ज़्यादा आवेदन आएंगे फ्रेंड्स तो 3 पाली में एग्जाम होंगे, ठीक है फ्रेंड्स। तो आप समझ गए होंगे।
जो मुख्य परीक्षा में है दोस्तों उनमें कोई भी नॉर्मलाइज नहीं होने जा रही है, जो कि एक ही पाली में उन्नीस हज़ार लड़कों को एक ही दिन में एग्जाम ले लिया जाएगा जेएसएससी द्वारा, ठीक है फ्रेंड्स। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हिंदी, हिंदी की उत्पत्ति पुरानी हिंदी अवहट्ट डिंगल भाषा के विभिन्न रूप, रचनात्मक भाषा, राष्ट्रभाषा, राजभाषा, संपर्क भाषा, संचार भाषा, जो कि हिंदी भाषा तत्सम तद्भव देश विशेष साहित्य से दोस्तों आप देख सकते हैं। आपको सिलेबस पता ही होगा। उपन्यास, गोदान, मेला, आचर, रंग, दरबारी कहानियाँ, मधुआ, ठाकुर का कुआं, प्रेमचंद। तो हिंदी का जो दोस्तों लैंग्वेज, आप इंग्लिश भी लैंग्वेज चूज कर सकते हैं। कुरमाली है दोस्तों। जैसा कि दोस्तों मैं आपको बता दूं कि आप जिस क्षेत्र से हैं, आप जिस क्षेत्र से हैं आप वही लैंग्वेज सेलेक्ट करें दोस्तों, ठीक है। अगर आप हिंदी अगर आपको अच्छी लगती है तो आप हिंदी को सेलेक्ट करें दोस्तों। जैसा कि मैं आपको बता दूं कि हमारे अनुसार आप हिंदी ही ले, जिनको अगर अनदर लैंग्वेज समझ में नहीं आ रहा है तो आप हिंदी ही ले। जैसा कि दोस्तों अगर आप हो कुरमाली, बहुत सारे लैंग्वेज है, खोरटा, खड़िया, नागपुरी, पंचपरगनिया, संथाली, तो आपको यह लैंग्वेज समझ में नहीं आने वाली है फ्रेंड्स, ठीक है। तो आप जिस क्षेत्र से हैं, अगर कोई हिंदी क्षेत्र से है, शहर से कोई जो जिस क्षेत्र से है वह वही लैंग्वेज को चूज करे फ्रेंड्स। जैसा कि मैं बता दूं मेरे अनुसार कि इनमें कोई भी नॉर्मलाइज नहीं होने जा रही है, ठीक है। जैसा कि मेरे एक अंदाज है दोस्तों, तो आप हमारे अनुसार हिंदी लैंग्वेज पेपर को ही सिलेक्ट करें, ठीक है। अगर आपको अनदर लैंग्वेज समझ में आ रही है जो जिस क्षेत्र से वो ले सकते हैं, ठीक है। जैसा कि दोस्तों बहुत सारे लैंग्वेज पेपर हैं, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं ज़्यादातर लड़के हिंदी लैंग्वेज सेलेक्ट ही करते हैं लैंग्वेज पेपर में, ठीक है। हिंदी लैंग्वेज ही पेपर ज़्यादातर लड़के सेलेक्ट करते हैं। तो आप देख सकते हैं बहुत सारे लैंग्वेज पेपर हैं, मुंडारी, बंगाली, कुड़ुक। दोस्तों मैं इन पे इसलिए डिस्कशन किया दोस्तों कि बहुत सारे जो लैंग्वेज पेपर है, खोरटा, नागपुरी, जो कि बहुत सारे किताब जो है दोस्तों कि मार्केट में उपलब्ध नहीं है, ठीक है। जैसा कि हिंदी का जो लैंग्वेज रहेगा फ्रेंड्स वह शिवांगन पब्लिकेशन इनका किताब जारी करेगी, जहाँ तक मुझे उम्मीद है। तो दोस्तों आप समझ ले, लेकिन जो मेरे अनु अनुसार है फ्रेंड्स आप हिंदी को ही सेलेक्ट करें। बहुत सारे मटेरियल होते हैं दोस्तों जो कि किताब उनमें सही से प्रकाशित होती है पर मार्केट में उपलब्ध नहीं होती है दोस्तों, बहुत सारे जो क्षेत्रीय भाषा से हैं, ठीक है। और हिंदी जो है दोस्तों आप नेट में भी आपको मिल सकती है।
तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये जो एग्ज़ाम जो होंगे वो ओ एम आर पे आधारित होंगे, ओ एम आर पे, ठीक है। तो फर्स्ट अगर प्रारंभिक एग्ज़ाम हो रही है, दो लाख से ज़्यादा आवेदन आएंगे तो उनमें नॉर्मलाइज होगा। लेकिन मुख्य परीक्षा में दोस्तों जहां तक मुझे उम्मीद है कि उन्नीस हज़ार को लड़के को लगभग रांची में ही सबको शिफ्ट कर लिया जाएगा मेंस एग्जाम में। तो इनमें जहां तक मुझे दोस्तों उम्मीद है कि कोई भी नॉर्मलाइज होने नहीं जा रही है फ्रेंड्स, ठीक है। तो आप भली भांति समझ गए होंगे फ्रेंड्स। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करें। अगर हमारे चैनल में नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें। अगर हमारे दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी तो शेयर ज़रूर कर देना। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। जय हिंद, जय भारत, जय झारखंड, जोहार झारखंड।